ग्लोरी एल्बम से तीन म्यूजिक वीडियोस आने के बाद अब शायद फोर्थ सॉन्ग शूट होने जा रहा है। जैसे कि हनी पाजी ने लेटेस्ट इंस्टा लाइव में ये बोला था कि वो दुबई आ चुके हैं, कुछ दिन वो रुकेंगे, जिसके बाद वो फिर दोबारा शूटिंग करने निकल जाएंगे। सो अभी अभी हनी पाजी ने कुछ ऐसी स्टोरी लगाई है जिसमें आप लोग देख सकते हो वो दुबई से अब लंदन में जा रहे हैं। लग तो यही रहा है कि एक हफ्ते के अंदर नेक्स्ट सॉन्ग की शूटिंग हो जाएगी। सबसे ज्यादा चांसेस JATT_MEHKMA सॉन्ग के लग रहे हैं, क्योंकि इंटरव्यू के अंदर या फिर इंस्टाग्राम लाइव में पाजी ने ये बोला था कि JATT_MEHKMA सॉन्ग की वीडियो आएगी।
ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੀ ਅਸੀਂ ਸ਼ੂਟ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਹਾਂ JATT_MEHKMA ਤੇ payal, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੋਨਾਂ ਗਾਣਿਆਂ ਦੀ ਬਹੁਤ ਸਪੋਰਟ ਤੇ ਰਿਕੁਐਸਟ ਆ ਰਹੀ ਹੈ।
साथ में गुलाटी भाई ने भी कुछ ऐसी स्टोरी लगाई है जिसमें JATT_MEHKMA सॉन्ग बज रहा है और वो भी लंदन पहुंच चुके हैं। बाकी देखते हैं इसको लेके आखिर क्या अपडेट्स आती हैं। खैर बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। तो जैसे कि मैंने दो दिन पहले आप सबको बताया था कि योयो और पवन सिंह का भोजपुरी सॉन्ग बॉलीवुड में आने वाला है, सो उस सॉन्ग की शूटिंग कंप्लीट हो चुकी है। एक छोटी सी वीडियो क्लिप भी सामने आई है जिसमें पवन सिंह और राजकुमार राव एक साथ नाच रहे हैं। आवाज तो किसी की भी सुनने को नहीं मिली, लेकिन म्यूजिक आप लोग सुन लो। अब वीडियो तो आपने देख ली, हनी पाजी कहीं भी नहीं दिखे क्योंकि वो इंडिया में नहीं है। लेकिन ये वाली क्लिप जो कि t series की तरफ से पोस्ट हुई है उसके कैप्शन में भी कहीं भी हनी पाजी का नाम नहीं है। अब पता नहीं क्या सीन है, क्योंकि पहले तो हनी पाजी का नाम था बट अभी नाम गायब है। वैसे ये सॉन्ग कल सुबह ड्रॉप हो रहा है तो कल आपको सब पता चली जाएगा। अगर हनी पाजी का सरप्राइज रैप होता है तो बहुत अच्छी बात है, वरना योयो एक्स पवन सिंह भूल जाओ।
Fuck me, Jude.
बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। तो ऐसा भी एक टाइम था जब बिलाल सईद के गाने काफी ज्यादा वायरल होते थे। अभी पांच महीने पहले की ये बात है जब बिलाल सईद बारह साल बाद हनी पाजी से मिलने के बाद कुछ ऐसी स्टोरी लगाते हैं, लेकिन अभी अभी उन्होंने एक और स्टोरी शेयर करी है जिसमें लिखा है, तू वही है ना ब्रो जिसको अपने सिलेबस से ज्यादा हमारे गानों के लिरिक्स याद हैं।
बात तो सही है। <laughs>
खैर इसके अलावा हनी पाजी ने अभी-अभी इंस्टाग्राम पे पूरे 15.5 मिलियन फॉलोअर्स कंप्लीट कर लिए हैं। वैसे तो वो हर एक सोशल मीडिया के ऊपर मोस्ट फॉलोड रैपर हैं, लेकिन अभी हनी पाजी और सिद्धू मूसेवाला के इंस्टाग्राम पे सेम फॉलोअर्स हो चुके हैं, बस 19-20 का फर्क है। कल या फिर परसों हनी पाजी D H H I H H के मोस्ट फॉलोड आर्टिस्ट बन जाएंगे। हनी पाजी को तो आप सभी फॉलो करते हो, लेकिन।